Hello friends, I am Ishwar. आपका बहुत बहुत स्वागत है English Talk channel पर। दोस्तों, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं can have के एक बहुत महत्वपूर्ण उपयोग के बारे में। यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, can have plus main verb की थर्ड फॉर्म, यानी जब कैन के साथ जब हैव लग जाता है तो आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों कि can have के साथ में मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है। मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का अर्थ क्या हुआ दोस्तों? जैसे अगर हमें टेक का यूज करना है तो टेक की थर्ड फॉर्म टेकन आएगी, ये ध्यान रखना होगा। अगर गो का प्रयोग करना पड़ेगा तो गो के प्लेस पर गॉन का यूज करना पड़ेगा। यदि कंप्लीट का यूज करना है तो can have के बाद हमेशा कंप्लीटेड ही आएगा। अरेंज का यूज करना है तो हमेशा अरेंज ही यूज करना पड़ेगा। अप्लाई का यूज करना है तो हमेशा अप्लाइड का ही यूज करना पड़ेगा। यानी can have के बाद हमेशा मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना है, ये हमें ग्रामर के रूप में बहुत ध्यान से याद रखना होगा। दूसरी चीज अब ये देखना है दोस्तों कि can have का जब हम यूज करते हैं और उसके साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो उसका अर्थ क्या निकलता है, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। यहाँ पर आप देखें कि दो शब्द लिखे हुए हैं, एक तो past time की पॉसिबिलिटी, यानी can have के प्रयोग से ये पता चलता है कि past time में यानी बीते हुए समय में, भूतकाल में किसी कार्य के होने की बहुत ज्यादा संभावना थी और अनसर्टेनिटी, लेकिन वर्तमान समय में जो अनसर्टेनिटी है यानी अनिश्चितता, यानी वर्तमान समय में इस बात की अनिश्चितता है कि पता नहीं कि वो कार्य हुआ या नहीं हुआ। उदाहरण के लिए समझते हैं दोस्तों, जैसे मान लीजिए कि घर पे क्रिकेट मैच में देख रहा हूं टीवी पर, और जब मैं घर से स्कूल के लिए निकल रहा था तो मैंने देखा कि विराट कोहली जो है लगभग 80 रन बना करके खेल रहा था। मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट था और मुझे लग रहा था कि बस अगले जो है 5-10 मिनट के अंदर जो है विराट कोहली की सेंचुरी होने वाली है। लेकिन चूंकि मैं स्कूल के लिए लेट हो रहा था तो मैं घर से निकल गया। अब मैं स्कूल के लिए जब निकल गया तो थोड़ी देर बाद मुझे लगा उसको याद करके कि यार विराट अपनी शतक बना सकता था, लेकिन अब चूंकि मेरे सामने टीवी नहीं है तो मुझे ये कंफर्म नहीं है कि विराट ने शतक अपनी पूरी की या नहीं की। यानी कि मुझे संभावना तो पूरी है, पूरा विश्वास है कि विराट जो है अपनी शतक बना चुका होगा, लेकिन मुझे वर्तमान में पता नहीं। तो बस दोस्तों can have से यही बात पता चलती है कि past time में किसी कार्य के होने की संभावना पूरी थी, लेकिन वर्तमान समय में हमें ये बात पता नहीं होती, इस बात की अनसर्टेनिटी होती है कि पता नहीं वो कार्य हो पाया कि नहीं हो पाया। जैसे अगर हमें कहना है कि Virat can have completed his century, तो इसका अर्थ ये हुआ दोस्तों कि विराट अपनी सेंचुरी पूरी कर सकता था या विराट ने अपनी सेंचुरी पूरी कर ली होगी, लेकिन ये पता नहीं है मुझे कि वो कर पाया कि नहीं कर पाया। नेक्स्ट, They can have arrange all the things. जब मैंने उन लोगों को कोई कार्य करते हुए देखा तो वो कुछ चीज़ों को अरेंज करके रख रहे थे, व्यवस्थित करके रख रहे थे, लेकिन मुझे ये पता था कि वो उन चीज़ों को अच्छी प्रकार से अरेंज करके रख देंगे, लेकिन अब वर्तमान में मुझे ये बात नहीं पता कि उन्होंने उस चीज़ को अरेंज करके अच्छी प्रकार से रखा या नहीं रखा। तो मैं कहूँगा they can have arrange all the things. तो इसका अर्थ ये हुआ दोस्तों कि वे सारी चीज़ों को अच्छी प्रकार से व्यवस्थित करके रख सकते थे, लेकिन मुझे वर्तमान में ये नहीं पता। उसको हम ट्रांसलेशन से डायरेक्ट समझने में कंफ्यूजन रहता है दोस्तों, हमें डायरेक्ट याद रखना पड़ेगा कि can have के साथ जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तो इससे ये पता चलेगा कि past time में किसी कार्य के होने की पॉसिबिलिटी थी, लेकिन वर्तमान में उसी कार्य के होने के में अनसर्टेनिटी है यानी अनिश्चितता है, हमें पता नहीं होता कि वो काम हुआ या नहीं हुआ। तो जब हम कहेंगे कि they can have arrange all the things, तो इसका अर्थ ये हुआ कि वे सारी चीज़ों को अच्छे से अरेंज करके रख सकते थे, लेकिन वर्तमान में पता नहीं उन्होंने उन चीज़ों को अरेंज करके रख पाए या नहीं रख पाए। She can have applied for this post, वह इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकती थी, लेकिन वर्तमान में मुझे नहीं मालूम कि उसने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया या नहीं किया। Rahul can have passed the examination, मुझे राहुल की क्षमता पर पूरा भरोसा था कि राहुल जो इस एग्जाम को पास कर सकता था, उसकी क्षमता इतनी ज़्यादा थी उसके अंदर, मुझे मालूम था कि वो इस काम को कर लेगा, पूरी संभावना थी, लेकिन अब वर्तमान में मुझे नहीं मालूम कि उसने वो इस एग्जाम को पास कर पाया कि नहीं कर पाया। तो मैं कहूँगा Rahul can have passed the examination. They can have started, they can have started this project. तो स्टार्ट यानी क्या होता है दोस्तों, शुरू करना। वे किसी प्रोजेक्ट को शुरू करने वाले थे, मुझे मालूम था कि वे इस प्रोजेक्ट को बिल्कुल टाइम पर सही स्थिति में बिल्कुल शुरू कर लेंगे, लेकिन अब वर्तमान में मुझे नहीं मालूम। पास्ट में तो मुझे संभावना थी कि वे इस प्रोजेक्ट को कर सकते थे, लेकिन अब प्रेजेंट में मुझे नहीं मालूम कि वे इस प्रोजेक्ट को पूरा कर पाए या नहीं कर पाए, उन्होंने इसको शुरू किया या नहीं किया। तो जब मुझे ऐसा लगेगा कि पास्ट में उनमें क्षमता थी लेकिन वर्तमान में उस कार्य की अनिश्चितता है, तो मैं बोलूंगा they can have started this project. तो दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी, इस रूल से रिलेटेड यदि कोई भी डाउट आपके मन में हो तो कमेंट में जरूर लिखें, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपके डाउट को बिल्कुल दूर कर सकूं। और इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस ही बनाकर आप कमेंट में लिखिए दोस्तों, और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। Thank you very much.